स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। तो आज एक क्लास 10 के प्रश्नावली 3G के बारे में अध्ययन करेंगे और इस भाग में हम लोग पढ़ेंगे प्रश्न नंबर 21, 22 और 23। तीन प्रश्नों को हल करके आज बताया जाएगा, जिससे यह प्रश्नावली थ्री जी अभ्यास क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। यदि इसके पिछले वाले वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में ऑल वीडियो है, वहां से जा कर के वीडियो को देख सकते हैं। तो प्रश्न नंबर 21 क्या है, प्रश्न नंबर 21 को ध्यान से समझिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो प्रश्न है, एक मित्र दूसरी से कहता है यदि मुझे एक सौ दे दो तो मैं आपसे दो गुना धनी बन जाऊंगा। दूसरा उत्तर देता है, यदि आप मुझे दस दे दो मैं आपसे छः गुनी धनी बन जाऊंगा। बताइए उनका, उनकी क्रमशः क्या संपत्तियां हैं, मतलब संपत्ति क्या है, मतलब उनके पास कितने कितने धन हैं। तो अब ये पहली शर्त में क्या कहा गया क्वेश्चन को, दूसरी शर्त में क्वेश्चन में क्या कहा गया है, अब एक एक लाइन को अच्छे से आपको समझना है। तो सबसे पहले पहले मित्र की संपत्ति को यक्स मान लेते हैं और दूसरे मित्र की संपत्ति को वाई मान लेते हैं। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से लिखेंगे यहाँ पर कि माना पहले मित्र की संपत्ति, यहाँ लिख लेंगे माना पहले मित्र की संपत्ति, माना पहले मित्र की जो संपत्ति है कितना है, यक्स है। मित्र के पास, मित्र के पास संपत्ति, संपत्ति जो है कितना है, यक्स है, यक्स तथा दूसरे मित्र के पास, मित्र के पास संपत्ति, संपत्ति वाई है। तो यहाँ तो समझ में आ गया कि दो मित्र हैं, पहले मित्र के पास जो संपत्ति है यक्स है और दूसरे के पास जो संपत्ति है वाई है। तो अब प्रश्न में क्या कहा गया है इसको ध्यान देना है। तो यहाँ लिखेंगे पहली शर्त से, पहली शर्त में क्वेश्चन में क्या कहा गया है और एक एक लाइन को आपको समझना है। जहाँ आपको समझ में नहीं आएगा वहाँ आप तुरंत क्या कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो यहाँ लिखा गया एक मित्र दूसरे से कहता है यदि मुझे एक सौ दे दो, एक सौ दे दो तो मतलब यह जो है पहला मित्र जो है जब दूसरा मित्र पहले मित्र को कितना देता है, सौ देता है। तो यहाँ पे पहले लिख लेंगे कि जब, जब दूसरा मित्र जो है पहले मित्र को सौ रुपया देता है, तो जब दूसरा मित्र जब दूसरा मित्र पहले मित्र को पहले मित्र को मित्र को सौ रुपया देता है, कितना देता है? सौ रुपया सौ रुपया क्या करता है? देता है। तो जब दूसरा मित्र जब पहले मित्र को कितना दिया? सौ रुपया दिया। तो अब यहाँ लिखेंगे पहले मित्र के पास अब कितना संपत्ति हो गया? तो पहले मित्र के पास पहले मित्र के पास धन, अब धन कितना हो गया? तो पहले मित्र के पास जो है यक्स रुपया था, दूसरे वाले मित्र ने इसको कितने रुपए दे दिए? सौ रुपये दे दिए। तो पहले मित्र के पास जो जो धन है यक्स प्लस क्या हो जाएगा? सौ हो जाएगा। और दूसरे मित्र के पास, अब यहाँ लिख देंगे दूसरे मित्र के पास, दूसरे मित्र के पास धन, दूसरे मित्र के पास जो धन होगा वह कितना होगा? तो पहले कितना था? वाई था, इसमें से सौ क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। ये कम क्यों हो गया? क्योंकि इसको सौ क्या किया है? दे दिया है। तो अब ये सौ रुपये देने से कितने गुना धनी हो जाएगा? तो दो गुना जो है धनी बन जाता है। तो अब यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार। अब प्रश्न के अनुसार चलेंगे तो प्रश्नानुसार मतलब प्रश्न में कहा गया है कि यह दो गुना धनी बन जाएगा। तो दो गुना धनी कैसे बनेगा, किसके द्वारा? तो यहाँ लिखेंगे पहले, पहले मित्र का धन, पहले मित्र का धन जो है, पहले मित्र का धन दूसरे मित्र के धन से कितना गुना हो जाएगा? दो गुना, दो गुणे हो जाएगा दूसरे मित्र का धन, दूसरे मित्र का धन से वह दो गुना हो गया। जब सौ रुपया दिया है तो दो गुना हो गया। तो अब यहाँ पहले मित्र का धन कितना है? तो पहले मित्र का जो धन है यक्स प्लस जो है सौ है, बराबर हो जाएगा दो गुणे दूसरे मित्र का धन क्या है? तो दूसरे मित्र का धन जो है वाई माइनस सौ है। अब यहाँ क्या होगा? यक्स प्लस सौ बराबर हो गया, दो में वाई के गुणा करेंगे तो दो वाई होगा, दो में सौ का गुणा करेंगे तो यह दो सौ हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा आप लोग को। अब यहाँ एक समीकरण बनाया जाएगा। अब इस समीकरण की सहायता से इसे क्या किया जाएगा? हल किया जाएगा। अब दो वाई को पक्षांतर कर लेंगे और सौ को पक्षांतर कर लेंगे। तो अब क्या होगा? यक्स माइनस जो है दो वाई हो जाएगा, बराबर हो गया, और सौ जब पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस दो सौ और माइनस क्या हो जाएगा? सौ हो जाएगा। ये प्लस सौ है, पक्षांतर किए तो माइनस सौ हो गया। अब कितना हो जाएगा यहाँ पर? यक्स माइनस जो है दो वाई बराबर हो गया माइनस दो सौ और माइनस सौ मिलकर के कितना हो जाएगा? माइनस जो है तीन सौ हो जाएगा। अब ये बन गया समीकरण नंबर एक। तो समीकरण एक आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया होगा तो आप लोग कमेंट कीजिए, आ, उसके बाद से आप वीडियो को एक बार और देख लीजिए, जिससे आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे दूसरा जो क्वेश्चन, जो दूसरी शर्त में क्या कहा गया है कि दूसरा दूसरा उत्तर देता है, यदि आप मुझे दस दे दो तो मैं आपसे छः गुनी हो जाएँगे। तो दूसरा कहता है कि अगर आप हमको दस रुपया अगर दे देते हैं तो मैं आपसे छः गुना जो है धनी हो जाऊंगा। तो पहले वाले ने उसको दूसरे वाले को कितना दे दिया, दस रुपया दे दिया। तो अब यहाँ लिखेंगे दूसरी शर्त से। अब क्या यहाँ लिख देंगे, दूसरी शर्त से। अब दूसरी शर्त में क्या कहा गया क्वेश्चन में, तो दूसरी शर्त से में जो है, दूसरी शर्त से कि अब पहला वाला मित्र जो है दूसरे मित्र को कितना दे दिया, दस रुपया दे दिया। तो यहाँ लिख देंगे जब पहला मित्र, अब पहला मित्र दे रहा है किसको, दूसरे को, तो पहला मित्र दूसरे मित्र को, दूसरे मित्र को कितना रुपया देता है, दस रुपया देता है। दूसरे मित्र को कितना दे दिया, दस रुपया। तो यहाँ लिख देंगे दस रुपया क्या किया, देता है। तो यहाँ लिख देंगे दस रुपया देता है। तो जब दस रुपया देता है तो पहले मित्र के पास धन कितना होगा, तो यहाँ लिखेंगे अब पहले मित्र के पास, पहले मित्र के पास धन, यहाँ लिख देंगे पहले मित्र के पास धन। तो पहले मित्र के पास धन कितना हो जाएगा, तो अब यक्स रुपया पहले मैंने शुरुआत में उसका धन क्या था, यक्स रुपया था, तो इसमें दस रुपया जब दे दिया तो यह माइनस दस हो जाएगा। अब दूसरे मित्र के पास धन क्या होगा, तो अब यहाँ लिखेंगे दूसरे मित्र के पास धन, दूसरे मित्र के पास क्या धन, यहाँ लिख देंगे धन बराबर क्या हो जाएगा, अब यह वाई था और इसमें दस क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे, क्योंकि ये दस रुपया जो है पहले वाले मित्र ने इसको क्या किया, दे दिया। अब दस रुपया देने के बाद से कितना गुना हो गया, तो छः गुना हो गया। तो अब यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार, अब यहाँ लिख देंगे प्रश्नानुसार हो जाएगा। और यहाँ पे जो है प्रश्नानुसार मतलब यह हुआ कि जो दूसरा जो मित्र जो दिया है, दूसरा मित्र जो दस रुपया लिया है पहले मित्र से, तो कितना गुना हो गया है, छः गुना हो जाता है। तो यहाँ लिख देंगे अब दूसरा मित्र के पास, दूसरे मित्र के पास, के पास क्या धन, दूसरे मित्र के पास धन बराबर हो गया छः गुणे पहले मित्र के पास धन, पहले मित्र के पास धन। तो यह जो है छः गुना हो जाता है अगर दस रुपया उसको देता है तो। तो दूसरे मित्र के पास धन कितना था, तो दूसरे मित्र के पास जो धन है यह क्या था, वाई प्लस दस है। क्या है, वाई प्लस जो है दस है, बराबर हो गया छः हो गया, गुणे हो गया, पहले मित्र के पास यक्स माइनस जो है दस हो गया। अब यहाँ क्या बनेगा, y प्लस दस हो गया बराबर हो गया। छः में एक्स का गुणा करेंगे तो छः एक्स हो जाएगा, छः में दस का गुणा करेंगे तो ये साठ हो जाएगा। तो समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ द्विघात समीकरण बनाया जाएगा। अब यह साठ को पक्षांतर करेंगे, वाई को पक्षांतर कर लेंगे तो दस प्लस जो है साठ हो जाएगा, बराबर हो गया छः एक्स हो गया, और ये प्लस वाई है, जब पक्षांतर कर देंगे तो यह हो जाएगा माइनस वाई हो जाएगा। साठ और दस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, साठ दस कितना हुआ, सत्तर हो जाएगा, बराबर हो गया छः एक्स माइनस वाई हो जाएगा। तो अब यह समीकरण को यहाँ पे जो है लिख सकते हैं या, या का मतलब यह होता है कि यह समीकरण को पक्षांतर कर सकते हैं, छः यक्स माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा, सत्तर हो जाएगा। तो अब हमारा बन गया समीकरण नंबर दो। तो समीकरण एक और दो को कैसे बनाया गया, तो आप लोग एक एक लाइन जो है अपने कॉपी में जब हल करेंगे तो आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यह समीकरण जो दो बना है और समीकरण एक जो बना है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, यह जो है यक्स माइनस दो वाई है और यह जो है छः यक्स माइनस वाई है। तो इसमें अगर दो से यहाँ गुणा कर दें तो ये दोनों मान आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, और बराबर हो जाएंगे और दोनों जो है विपरीत चिन्ह है कि समान चिन्ह है, इसको देख लेंगे, यह माइनस है और ये भी क्या है, माइनस है, इसलिए ये समान चिन्ह है। तो समान चिन्ह में क्या करते हैं, घटाते हैं। तो समीकरण एक और समीकरण दो को क्या कर लेंगे, घटा लेंगे। अब तो अब यहाँ लिखेंगे समीकरण एक में, नहीं नहीं समीकरण दो में, याद रखेंगे समीकरण दो में कितने से, दो से गुणा करके, गुणा करके समीकरण एक से क्या कर देंगे, समीकरण एक को घटाने पर। अब यहाँ दो से गुणा करेंगे समीकरण दो में और एक से क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो समीकरण जो दो जो था क्या था, छः एक्स था ना, तो छः दूना क्या हो जाएगा, बारह एक्स हो जाएगा, या वाई था तो दो वाई हो जाएगा, और सत्तर था तो कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा। और समीकरण एक यहाँ पे नोट कर लेंगे तो यक्स हो जाएगा माइनस दो वाई हो जाएगा बराबर माइनस क्या हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। अब इसको जो है घटा देंगे, तो जब घटाएंगे तो क्या बनेगा, यह यह बनेगा माइनस और यह बनेगा प्लस और यह बनेगा प्लस। अब जो है दो वाई से दो वाई कट जाएगा, बारह में से एक, बारह एक्स में से एक एक्स घटा देंगे तो यह हो जाएगा ग्यारह एक्स बराबर तीन सौ और एक सौ चालीस जोड़ लेंगे तो यह बन जाएगा कितना, माइनस जो है तीन सौ और एक सौ चालीस जोड़ेंगे तो याद रखिए चार सौ चालीस हो जाएगा। अब यक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो चार सौ चालीस बटा ग्यारह को नीचे भेज देंगे। अब ग्यारह से जब इसको भाग कर देंगे तो ग्यारह से जब भाग करेंगे तो ग्यारह चौवालीस हो जाएगा, तो यक्स बराबर जो हो गया चालीस हो जाएगा, तो यक्स का मान जो आ गया चालीस। तो अब जो है यक्स का मान जब चालीस आ गया तो यक्स का मान किसी भी अगर समीकरण में रख दें तो किसका मान निकल जाएगा, y का मान निकल जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे यक्स बराबर जो निकला है चालीस, वह समीकरण एक में रखने पर, किसमें, समीकरण एक में रखने पर। तो समीकरण एक क्या है, अब यहाँ पे नोट करेंगे और यहाँ यक्स के जगह पे क्या रखेंगे, चालीस रखेंगे। तो अब यह क्या हो जाएगा, यक्स माइनस दो वाई बराबर क्या था, माइनस तीन सौ था। यह समीकरण एक है। अब यक्स के जगह पे यह हो गया चालीस, माइनस हो गया दो वाई हो गया, बराबर हो गया माइनस यह हो गया तीन सौ। अब चालीस को पक्षांतर कर देंगे, माइनस जो है दो वाई हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, और तीन माइनस तीन सौ है और उसके बाद इसमें चालीस को क्या करेंगे, घटा देंगे। अब क्या बनेगा, माइनस दो वाई हो गया, माइनस तीन सौ और माइनस चालीस मिलकर के माइनस जो है तीन सौ चालीस हो जाएगा। अब किसको नीचे भेज देंगे, तो दो को जो है नीचे भेज देंगे। तो y बराबर क्या हो जाएगा, तो y बराबर माइनस तीन सौ चालीस बटा माइनस दो, माइनस से माइनस काट देंगे, दो से इसको काट देंगे, तो y बराबर क्या हो जाएगा, दो एक नम दो हो गया, दो सत्ते चौदह, एक सौ चालीस हो जाएगा। तो यह भाग देने में कितना आ गया, एक सौ सत्तर आ जाएगा। अब यह एक सौ सत्तर जब आ गया तो यहाँ नीचे लिख देंगे अतः, अतः पहले मित्र की, पहले मित्र के पास संपत्ति, तो पहले मित्र के पास जो संपत्ति क्या था, तो संपत्ति जो था यक्स था, बराबर कर लीजिए और बराबर करके यक्स और यक्स का मान कितना आया है, तो यक्स का मान जो है चालीस, ये चालीस रुपया जो है पहले मित्र के पास संपत्ति है। अब दूसरे मित्र के पास संपत्ति क्या होगा, तो यहाँ लिख देंगे अब दूसरे मित्र के पास, दूसरे मित्र के पास संपत्ति, तो दूसरे मित्र के पास जो है संपत्ति क्या हो जाएगा, तो यह इसको क्या माने थे, संपत्ति को y माने थे, और y बराबर क्या है, तो एक सौ सत्तर रुपया आया है। तो यही क्या हो गया, आंसर हो गया। तो यह क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है तो आप लोग घबराइए मत, आराम से इसको हल कीजिए, क्योंकि इबारती क्वेश्चन थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन ध्यान दीजिएगा तो यह पूरे अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अब हम लोग सीखेंगे प्रश्न नंबर बाईस। प्रश्न नंबर बाईस क्या है, अब इसके बारे में समझेंगे। तो क्वेश्चन है एक क्रिकेट टीम के कोच, क्वेश्चन को ध्यान से आप लोग भी देखते रहिए। एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छः गेंद अड़तीस सौ रुपये में खरीदी। बाद में उसने तीन बल्लों तथा पाँच गेंद सत्रह सौ पचास रुपये में खरीदी। प्रत्येक बल्ले और प्रत्येक गेंद का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो इसमें क्वेश्चन पढ़ने से ही पता चल गया कि इसमें दो शर्त दिया गया है। पहली शर्त में सात बल्ले छः गेंद हैं और दूसरी शर्त में तीन बल्ले जो हैं और पाँच गेंद हैं। तो यहाँ पे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने पर लिखेंगे माना एक बल्ले का मूल्य, यहाँ लिखेंगे माना एक बल्ले का मूल्य जो है, एक बल्ले का मूल्य यक्स रुपया है। कितना है? यक्स। तथा एक जो है, एक गेंद का मूल्य जो है वाई रुपया है। एक गेंद का जो मूल्य है क्या है? वाई रुपया है। तो एक जो बल्ला है उसका जो मूल्य यक्स मान लिए हैं और एक गेंद जो है उसका मूल्य जो है वाई मान लिए हैं। तो अब यहाँ पे जो है पहली शर्त में क्या दिया गया है और दूसरी शर्त में क्या दिया गया है, इसको समझना है। तो यहाँ लिखेंगे पहली शर्त से। तो पहली शर्त से दिया गया सात बल्ले हैं। कितने बल्ले हैं? सात बल्ले हैं और जो है प्लस कर लेंगे छः जो गेंद हैं और दोनों का मूल मिला करके कितना हो गया है? तो अड़तीस सौ हो गया है। सात बल्ले छः गेंद मिलाएंगे कितना हुआ? अड़तीस सौ। तो सात बल्ले हैं तो सात बल्ले को क्या मानेंगे? यक्स मानेंगे। प्लस गेंद को क्या मानेंगे? तो वाई मानेंगे। तो सात यक्स प्लस छः वाई बराबर क्या हो गया? अड़तीस सौ हो गया। यह बन गया समीकरण नंबर एक। यह पहली शर्त जो है समाप्त हो गया। अब यहाँ लिखेंगे दूसरी शर्त से। अब दूसरी शर्त में क्वेश्चन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन को देखेंगे, पुनः नोट करेंगे। तो अब यहाँ लिखा है तीन बल्ले पाँच गेंद। तो यहाँ लिखेंगे तीन बल्ले प्लस जो है पाँच गेंद है और इसको मिला करके मूल्य कितना है? तो पाँच गेंद मिल, मिल करके जो तीन बल्ले पाँच गेंद मिल करके कितना मूल्य है? तो सत्रह सौ पचास है। अब यहाँ तीन बल्ले है तो बल्ले का मूल्य कितना माना गया था? तो यक्स माना गया था। तो यह हो जाएगा तीन यक्स प्लस हो जाएगा और यह हो गया पाँच वाई हो जाएगा बराबर हो गया सत्रह सौ पचास हो गया। अब ये बन गया समीकरण नंबर दो हो जाएगा। तो अब समीकरण एक और समीकरण जब दो बन गया तो इसी को हल कर लेंगे और यक्स वाई का जो मान आएगा वही क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। तो अब यहाँ देखेंगे यहाँ पाँच वाई है और यहाँ क्या छः वाई है, तो ये दोनों तो बराबर नहीं है, यहाँ पर भी यक्स वाला भी मान बराबर नहीं है। तो अब यहाँ बराबर करेंगे तो पाँच से समीकरण एक में गुणा कर लीजिए और छः से जो है समीकरण दो में गुणा कर लीजिए, बराबर हो जाएगा। तो यहाँ नीचे लिख लेंगे समीकरण एक में जो है, समीकरण एक में कितने से? पाँच से, समीकरण एक में जो है पाँच से तथा समीकरण दो में जो है किसे, समीकरण दो में छः से गुणा करके क्या करेंगे? घटाने पर, गुणा करके घटाने पर। क्यों घटाएंगे? क्योंकि यहाँ पे जो है क्या है, समान चिन्ह है, ये प्लस है और ये भी क्या है, प्लस है, तो समान चिन्ह है इसलिए इसको क्या करेंगे, घटा लेंगे। तो अब पाँच से अगर गुणा करेंगे इसमें तो सात पच्चे क्या हो गया, यह बन जाएगा पैंतीस यक्स हो जाएगा। पाँच में छः का गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा तीस वाई हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। पाँच से अड़तीस सौ में जब गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा उन्नीस हज़ार। कितना हो जाएगा? उन्नीस हज़ार हो गया। और इसमें जो है कितने से गुणा करेंगे तो छः से, तो छः में तीन का गुणा करेंगे तो छः तिरी कितना हो गया? अट्ठारह यक्स हो जाएगा। छः तिरी अट्ठारह यक्स हो गया। पाँच छः के तीस वाई हो जाएगा, बराबर हो गया। और सत्रह सौ पचास में जब छः का गुणा कर लेंगे तो यह हो जाएगा दस हज़ार पाँच सौ। आप लोग भी गुणा करके चेक कर लीजिएगा। समीकरण एक में जो है पाँच से गुणा किए हैं और समीकरण दो में जो है छः से गुणा किए हैं। अब यहाँ पे क्या कर लेंगे, घटा लेंगे। तो घटाएंगे तो ये चिन्ह क्या बनेगा, माइनस माइनस माइनस। तीस वाई से तीस वाई खत्म हो जाएगा। पैंतीस यक्स में से अट्ठारह यक्स को घटा देंगे तो यह बन जाएगा सत्रह यक्स हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और इसमें से जो घटेगा तो यह हो जाएगा पचासी सौ हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा। अब सत्रह को कहाँ भेज देंगे, इसके नीचे भेज देंगे, पचासी सौ के नीचे भेज देंगे। अब यहाँ क्या हो जाएगा, यक्स बराबर जो है पचासी सौ बटा में क्या हो गया सत्रह। सत्रह से जब पचासी में भाग कर देंगे तो सत्रह पचे पचासी मतलब ये पाँच हो जाएगा पाँच सौ। कितना हो जाएगा, यह पाँच सौ बार में कटेगा, पाँच सौ हो जाएगा। तो यक्स का मान जो आ गया पाँच सौ। अब यक्स का मान समीकरण एक में रख लीजिए या समीकरण दो में रख लीजिए, किसका मान निकल जाएगा, y का मान निकल जाएगा। तो अब यहाँ लिख देंगे यक्स बराबर जो पाँच सौ निकला है वह समीकरण एक में रखने पर, अब समीकरण एक में जो है रख लेंगे। तो यक्स के जगह पे जो है कितना रखेंगे, 500। तो समीकरण एक पहले यहाँ नोट कर लेंगे। तो समीकरण एक क्या था, तो सात यक्स था, प्लस था छः वाई था और क्या था अड़तीस सौ था। यह समीकरण नंबर कौन सा है, एक है। अब यहाँ यक्स के जगह पे क्या रखेंगे, 500। सात गुणे हो गया 500 प्लस हो गया छः वाई हो जाएगा, बराबर हो गया अड़तीस सौ हो जाएगा। साथ में पाँच का गुणा करेंगे तो यह हो गया पैंतीस सौ प्लस जो है छः वाई हो जाएगा, बराबर क्या हो गया अड़तीस सौ हो जाएगा। अब पैंतीस सौ जो प्लस में है पक्षांतर कर लेंगे तो क्या बन जाएगा, यह छः वाई बराबर हो गया अड़तीस सौ माइनस पैंतीस सौ हो जाएगा। अब यहाँ का हो जाएगा छः वाई बराबर हो गया अड़तीस सौ में से पैंतीस सौ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा तीन सौ। अब y बराबर क्या हो जाएगा, तो तीन सौ बटा में क्या हो गया छः। छः से जब तीन सौ को काट देंगे तो कितने बार में आएगा, छः पच्चीस तीस, इसका मतलब y बराबर क्या आ गया पचास आ जाएगा। कितना, पचास। तो y का मान पचास आ गया और x का मान जो है पाँच सौ आ गया। तो अब यहाँ लिख देंगे अतः एक जो है बल्ले का मूल्य, एक बल्ले का मूल्य कितना माना गया था शुरुआत में? तो एक बल्ले का मूल्य यक्स माना गया था और यक्स का मान कितना आया है? तो 500, तो 500 रुपया हो जाएगा। और एक जो है गेंद का मूल्य, एक जो गेंद का मूल्य कितना माना गया था? तो एक गेंद का जो मूल्य है वह कितना माना गया था? वाई माना गया था और वाई बराबर कितना गया? पचास रुपया। तो क्वेश्चन आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिए जिससे आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इस चैप्टर में अब लास्ट क्वेश्चन है तेईस नंबर का क्वेश्चन। तो तेईस प्रश्न क्या है? तो क्वेश्चन जो तेईस है, क्वेश्चन को आप लोग थोड़ा सा देखिएगा ध्यान से। थोड़ा सा क्वेश्चन ये टफ है लेकिन बहुत ही जो है आसान है, बस थोड़ा सा समझना है। क्वेश्चन देखने में बड़ा है। एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त, नियत भाड़े है उसके अतिरिक्त भी भाड़ा है, तो अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। दस किमी दूरी, ध्यान दीजिएगा कितने किमी पर, दस किमी दूरी के लिए भाड़ा कितना लगा है? एक सौ पाँच रुपया, तथा पंद्रह किमी के लिए भाड़ा जो है कितना है? एक सौ पचपन रुपया है। तो नियत भाड़ा तथा प्रति किमी भाड़ा क्या है? एक व्यक्ति को पच्चीस किमी यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा? तो यहाँ पे दो शर्त आपको दिखाई दिया, एक सौ पाँच और एक सौ पचपन। यहाँ दो शर्त आपको दिखाई दिया जा रहा है क्वेश्चन में। तो सबसे पहले यहाँ लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से यहाँ पहले लिखेंगे माना, और माना लिखने के बाद से दोनों शर्त का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे माना टैक्सी का जो नियत भाड़ा है यक्स रुपया है। तो यहाँ लिख देंगे माना टैक्सी का, माना टैक्सी का नियत भाड़ा, नियत भाड़ा क्या है? तो यक्स रुपया है, नियत भाड़ा यक्स, तथा एक किमी, तथा एक किमी का भाड़ा, एक किमी का जो भाड़ा मान लेंगे कितना है? वाई रुपया है, वाई रुपया है। तो अब यहाँ पहली शर्त से नोट करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे पहली शर्त से, पहली शर्त से। तो अब पहली शर्त क्या है अब ध्यान देंगे। तो पहली शर्त में दिया गया क्वेश्चन में कि नियत भाड़ा जो है, नियत भाड़ा भी है, नियत भाड़ा प्लस दस किमी, कितना किमी? दस किमी जाने में, दस किमी जाने में कुल भाड़ा, कुल क्या है, भाड़ा जो है कितना है, तो कुल भाड़ा एक सौ पाँच रुपया है। तो यहाँ लिखेंगे एक सौ पाँच। नियत भाड़ा भी है और दस किमी जाने में कुल जो भाड़ा मिला करके कितना हुआ, एक सौ पाँच रुपया। तो नियत भाड़ा को मूल्य कितना रुपया कितना माने हैं, तो यक्स मान लिया है, प्लस दस हो गया और किमी में जाने में भाड़ा क्या माना गया है, वाई है, तो यक्स प्लस दस वाई बराबर क्या हो गया, एक सौ पाँच हो गया। अब ये बन गया समीकरण नंबर एक। कितना आसान है। अब यहाँ लिखेंगे दूसरी शर्त से। अब दूसरी शर्त में क्या है, अब क्वेश्चन में देखेंगे दूसरी शर्त से क्वेश्चन में क्या कहा गया है, तो पंद्रह किमी के लिए भाड़ा क्या है, एक सौ पचपन रुपया है। तो अब यहाँ लिखेंगे नियत भाड़ा, नियत भाड़ा प्लस जो है प्लस, और यहाँ एक सौ पचपन रुपया कितने किमी के लिए है, पंद्रह किमी के लिए। तो अब लिखेंगे पंद्रह किमी जाने में कुल भाड़ा। तो कुल भाड़ा लिखने के बाद से कितने के बराबर करेंगे, तो एक सौ पचपन के बराबर कर लेंगे। तो नियत भाड़ा क्या है, यक्स है, प्लस हो गया पंद्रह किमी जाने में भाड़ा क्या होगा यहाँ पर, पंद्रह जो हो जाएगा वाई हो गया, बराबर हो गया एक सौ पचपन हो गया। समीकरण नंबर बन गया दो। अब समीकरण एक और समीकरण दो को देखेंगे तो कितना आसान जो समीकरण है। तो यहाँ जो है यह यक्स और यहाँ पर भी यक्स है, समान है, तो समान चिन्ह में क्या करेंगे, दोनों समीकरण को घटा देंगे। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण जो है एक माइनस समीकरण दो से, मतलब समीकरण एक में से समीकरण दो को क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो अब समीकरण एक और समीकरण दो को नीचे नोट कर लेंगे। तो अब यहाँ समीकरण एक को नोट कर लेंगे, यक्स प्लस क्या था, दस वाई था, बराबर क्या है, तो दस वाई बराबर क्या था, तो एक सौ पाँच रुपया था। अब यहाँ क्या हो, समीकरण दो को यक्स प्लस जो है पंद्रह वाई बराबर क्या है, तो एक सौ पचपन था। अब यहाँ क्या करेंगे, दोनों समीकरण को घटा देंगे तो माइनस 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 हो जाएगा। अब घटाने के बाद से यहाँ क्या नोट करेंगे, अब यहाँ पे जो है यक्स से यक्स जो है कट जाए, क्योंकि यह यक्स प्लस है और यक्स माइनस है। दस वाई में से पंद्रह वाई घटा लेंगे तो माइनस पाँच वाई हो जाएगा, बराबर हो गया माइनस पचास हो जाएगा। अब तो यहाँ माइनस पाँच वाई हो जाएगा, माइनस पचास माइनस पाँच नीचे चला जाएगा, दस उससे पाँच से दस पचास को काट लेंगे तो वाई का मान जो आ गया दस आ गया। अब वाई का मान जब दस आ जाएगा तो वाई का मान दस समीकरण एक में रखने पर वाई का मान जो है समीकरण एक में यहाँ पे रख लेंगे, समीकरण एक को यहाँ पे नोट कर लेंगे। अब एक्स प्लस जो है दस हो गया, यहाँ पे दस वाई है तो दस गुणे वाई का मान दस हो जाएगा, दस में दस का गुणा कर लेंगे तो यह सौ हो जाएगा, बराबर एक सौ पाँच हो गया। सौ को पछांतर कर लेंगे तो एक्स बराबर एक सौ पाँच माइनस जो है सौ हो जाएगा। एक्स का मान कितना आ गया, पाँच रुपया आ गया। तो समझ में आ गया होगा कि नियत भाड़ा जो है पाँच रुपया हो जाएगा और जो है किमी का जो भाड़ा होगा वो कितना हो जाएगा, दस रुपया हो जाएगा। तो अब एक व्यक्ति के लिए जो है पच्चीस किमी के निकालना है तो पच्चीस किमी के लिए निकाल लीजिए और आंसर को आप लोग मिलान कर लीजिए। जहाँ भी कोई दिक्कत हो आप लोग कमेंट कीजिए। तो आज का वीडियो इतना ही, अब कल मिलते हैं सुबह सात बजे, तब तक के लिए नमस्कार।